Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप लोग? आई होप खुश होंगे, अपनी लाइफ में एंजॉय कर रहे होंगे, हैप्पी होंगे। डियर, आज का टॉपिक है third party situation. तो चलिए देखने की कोशिश करते हैं कि third party situation में क्या चल रहा है, ठीक है। तो चलिए आज का टॉपिक जो है इस बात के ऊपर है कि आपके पार्टनर जो हैं अचानक किससे दूर हो जाएँगे, आपसे या third party से। तो चलिए जानने की कोशिश करते हैं कि आपके पार्टनर अचानक किससे दूर होने वाले हैं, वजह क्या है और आपके पार्टनर जो है अभी कैसा फील कर रहे हैं, third party क्या सोच रही है उनकी लाइफ में रहकर, और डियर आपके पार्टनर क्या फील करते हैं third party को लेकर और आपको लेकर, ठीक है। तो सारी डिटेल्स में हम यहाँ पर रीडिंग करेंगे डियर, और ये एक जनरल कलेक्टिव timeless वीडियो है, जितना रेजोनेट करे उतना रख लीजिएगा, बाकी को स्किप कर दीजिए, ठीक है। चलिए देखते हैं कि कार्ड्स यहाँ पर क्या बता रहे हैं डियर। फिरोजा के लिए बहुत सारे लोगों ने मैसेज करा है कि फिरोजा आप लोग ऑर्डर के लिए, तो बुकिंग आप करा सकते हैं। और जिन लोगों को फिरोजा चाहिए आप लोग व्हाट्सएप पे मैसेज कर दीजिए ताकि आप लोगों को मिल सकेगा डियर। और साथ साथ यहाँ पर मैंने आपको बताया है कि ये जो फिरोजा है, ठीक है, तो इसके इफेक्ट बहुत अच्छे हैं। आपके पास लग्जरी, पैसा सब कुछ आएगा और आपके लाइफ के लिए अगर आप पहन रहे हैं, कैरियर के लिए ले रहे हैं, तो बहुत ही अच्छे रिजल्ट हैं इसके, क्योंकि आपने देखा होगा कि मैं बहुत दिन से बता रही हूँ कि इसके रिजल्ट रियली बहुत अच्छे हैं, क्योंकि जो चीज मैं खुद यूज कर रही हूँ तभी मैं आपको बोलूंगी, ठीक है। तो अगर आपको फिरोजा चाहिए तो आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। और इसका जो है कम्युनिटी पे डला हुआ है, इसका प्राइस क्या है आप देख सकते हैं, ठीक है। चलिए देखते हैं कि यहाँ पर कार्ड्स क्या बता रहे हैं, क्या एनर्जी निकल रही है, क्या चल रहा है आपका पार्टनर का third party के साथ में। बहुत ही डेविलिश एनर्जी यहाँ पर मुझे दिखाई दे रही है। सब कुछ खत्म होने वाला है। जहां पर इतना सब कुछ था, एक विश फुलफिलमेंट थी, एक ग्रोथ थी, एक हैप्पी फैमिली क्रिएट करने के जहां पर चांसेस थे, अब वहां पर एक टावर मोमेंट मुझे दिखाई दे रहा है और ये सडन होने वाला है। जो होगा सडन होगा और देखिएगा third party को बहुत इफेक्ट पड़ने वाला है। चलिए कुछ कार्ड्स हम आपके लिए निकालते हैं और देखने की कोशिश करते हैं कि आपको लेकर भी क्या सोचने वाले हैं। तो थोड़े कार्ड हम और निकालेंगे डियर और देखते हैं फिर क्या बता रहे हैं कार्ड्स। ओके, क्या बता रहे हैं कार्ड्स। तो टेम्परेंस की एनर्जी है डियर, यहाँ पर टेम्परेंस है हमारे पास में।
नाइट ऑफ सोर्ड्स है, okay, knight of swords, three of swords. आप देख सकते हैं बहुत दिमाग लगाया जा रहा है third party की तरफ से। मल्टीपल रिलेशनशिप यहाँ पर निकल के आ रहा है और फाइनेंस को लेकर ये बहुत ज्यादा पॉजिटिव हो रहा है। जो भी third party है थी था पे ध्यान नहीं देना है, कार्ड से पॉसिबिलिटी बताते हैं, असली डेस्टिनेशन क्या है वो डिवाइन को पता है। ओके डियर, तो चलिए यहाँ पर है हमारे पास में हर्मिट की एनर्जी। ओके, बहुत ज्यादा आपके पार्टनर पर इफेक्ट पड़ा है इन चीजों का, शायद वो कोई कार्मिक से डील कर रहे हैं, मुझे ये दिखाई दे रहा है। चलिए बॉटम की एनर्जी को अगर हम देखें तो डियर बॉटम की एनर्जी यहाँ पर क्या बता रही है। बॉटम की एनर्जी में मुझे दिखाई दे रहा है कि यहाँ पर आपके पार्टनर third party को लेकर बहुत बहुत स्ट्रेस ले रहे हैं, बहुत ज्यादा स्ट्रेसफुल सिचुएशन दिखाई दे रही है। मूव करना है, निकलना है सिचुएशन से, किसी ना किसी तरह से बाहर जाने वाली सिचुएशन मुझे यहाँ पर आपके पार्टनर की नजर आ रही है कि उनको बाहर निकलना है ना, इस सिचुएशन में नहीं रहना है। ये देखिए सेवन ऑफ पेंटिकल्स, ठीक है, तो सारे कार्ड्स हमारे पास में आ चुके हैं। साइन की अगर हम बात करें डियर, तो यहाँ पर मुझे जो साइन दिखाई दे रहा है उसमें आ, स्ट्रांगली अगर हम बात करें तो देखिए यहाँ पर एरीज, लियो, सेजिटेरियस की एनर्जी मुझे दिखाई दे रही है। जेमिनाई जो है वो भी बहुत स्ट्रांग आया है, कैप्रिकॉन और सेजिटेरियस, ठीक है, ये एनर्जी जो है हैवी है। कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस है, टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन है, ये हमारे पास में एनर्जी दिखाई दे रही है। टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन भी अच्छा खासा दिख रहा है, जेमिनाई, लिब्रा भी है। ओके, तो चलिए रीडिंग को स्टार्ट करते हैं डियर। यहाँ पर कुछ नंबर जो है बहुत खास है, टेन टेन की एनर्जी है, थ्री नंबर है डियर, सिक्सटीन नंबर है जो कुछ खास हो सकते हैं, सिक्स एंड थ्री नंबर हमारे पास कुछ खास दिखाई दे रहे हैं, सिक्स सिक्स की एनर्जी है, थर्टीन नंबर, फिफ्टीन नंबर यहाँ पर कुछ खास हो सकते हैं, ठीक है। नाइन नंबर है डियर, फोर नंबर है और हमारे पास में है फोर्टीन नंबर, ठीक है। टेन टेन मैंने आपको बताई दिया, टेन टेन की एनर्जी यहाँ पर अच्छी खासी निकल के आई है। बात करी जाए third party situation में अचानक ऐसा क्या होने वाला है कि आपके पार्टनर जो है या तो third party को चूज करेंगे या आपको, तो अचानक आपके पार्टनर जो है किससे दूर होने वाले हैं, टॉपिक इसी बात के ऊपर है और हम पूरी डिटेल्स में जानने की कोशिश करेंगे। और डियर अगर आप देखें डेथ का कार्ड है प्लस उसके साथ में डेविल है, तो डेथ और डेविल आपको यहाँ पर ये दोनों का जो दिख रहा है कि डेथ के साथ में डेविल आया है, मुझे लग रहा है कि third party की लाइफ बहुत जल्द खत्म होने वाली है। third party को अगर हम ले रहे हैं और third party के लिए मैंने ये कार्ड निकाला है, तो ये डेविल एनर्जी इस third party की ज्यादा दिन नहीं टिकने वाली है। third party पूरी तरह से खत्म होने वाली है, third party पूरी तरह से तबाह होने वाली है। यूं दिख रहा है कि उसके जीवन में एक टावर मोमेंट आने वाला है। ये सिचुएशन यहाँ पर बता रही है कि एक टावर मोमेंट यहाँ पर आ रहा है। third party के लाइफ में बहुत जल्द आ रहा है एक ट्रांसफॉर्मेशन, एक ऐसा ट्रांसफॉर्मेशन जो टावर मोमेंट मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है और इसके साथ में एक जो ट्रांसफॉर्मेशन आएगा वो बहुत कुछ बदल के रख देगा। या तो third party जो है एक अलग डायरेक्शन की तरफ बढ़ जाएगी, या तो इसका लाइफ जो है ये ऐसा चला जाएगा कि इसको ही इतनी प्रॉब्लम्स होगी, क्योंकि यहाँ पर टावर है और ये टावर जो है ना third party को बहुत बहुत ज्यादा भारी पड़ सकता है। ऐसा दिख रहा है कि टावर मोमेंट third party की लाइफ में तहलका मचा देगा। जो तहलका इस third party की लाइफ में मचने वाला है वो तो डेविल और डेथ से भी कंप्लीट हो गया है, क्योंकि third party की सिचुएशन पूरी तरह से ट्रांसफॉर्म हो रही है, पूरी तरह से खत्म हो रही है। आप देख सकते हैं ऐसे सिचुएशन मुझे यहाँ पर दिखाई दे रही है। third party की जिंदगी बिखरने वाली है, बिखर कर आ, मतलब कहते हैं ना कोई इंसान के ऊपर इतने पहाड़ आ, ये पहाड़ से गिरने वाली है और इसके ऊपर इतनी बिजली, इतने आ, ये देखिए टावर की एनर्जी को आप देख के अंदाजा लगा सकते हैं कि क्या इसके साथ में होने वाला है। ये टावर का कार्ड है और टावर की एनर्जी ये बता रही है कि ये जो ये बिजली कड़क रही है, इससे जो इफेक्ट पड़ने वाला है third party के लाइफ पर वो इतना ज्यादा होगा कि third party की जिंदगी बिखरने वाली है, टूट कर बिखर जाएगी ये third party. third party यहाँ हैंग्ड हो जाएगी, third party यहाँ पूरी तरह से स्टक हो जाएगी। आप देख सकते हैं बहुत ही स्टक सिचुएशन इस third party की होने वाली है। इस third party की बहुत बहुत ज्यादा स्टक सिचुएशन मुझे यहाँ पर दिखाई दे रही है। रिश्ते को लेकर, फाइनेंस को लेकर कहीं ना कहीं इसके दिमाग में कुछ खिचड़ी पकने वाली है, है ना। कुछ चीजों के बारे में बहुत सोचेगी। जब देखो क्या होता है, इंसान third party की एनर्जी ज्यादातर कहाँ है, फाइनेंस पर। फाइनेंस को कहीं ना कहीं वो कुछ चीजों को अचीव करना चाहती है, कुछ ऐसी चीजों को अचीव करनी चाहती है जो उसके ड्रीम्स हैं, जो उसके सपने हैं, है ना। और आपके पार्टनर द्वारा उसके सारे सपने, आपके पार्टनर द्वारा उसके सारे ड्रीम्स जो हैं वो कहीं ना कहीं कंप्लीट होते हैं। तो मुझे ऐसा दिख रहा है कि third party यहाँ हैंग्ड है डियर, और रिश्तों को लेकर इसके दिमाग में बहुत ज्यादा खिचड़ी पक रही है, बहुत ज्यादा। फाइनेंस को लेकर भी डियर ये बहुत कुछ सोच रही है। हेल्थ इसका शायद कुछ गड़बड़ चल रहा है, स्टक सिचुएशन में दिख रही है third party. ओके, टेम्परेंस की एनर्जी है डियर। ये प्रॉब्लम में होते हुए भी अगर इसके लाइफ में कुछ चीजें ऐसी हुई है, कुछ चीजें ऐसी मुझे दिखाई दे रही है कि यहाँ पर अगर हम बात करें तो डियर ये टेम्परेंस का कार्ड भी है और ये बहुत सारी एनर्जी को बता रहा है। ये प्रॉब्लम में होते हुए भी अपनी एनर्जी को बैलेंस करने की कोशिश कर रही है, सारी चीजों को बैलेंस करने की कोशिश कर रहा है। थी था पे नहीं जाना डियर, कर रहा है। third party कहीं नए रिश्ते बना रही है, कुछ तो इसने न्यू करा है, क्योंकि यहाँ पर टेन ऑफ पेंटिकल्स भी है और टेन ऑफ पेंटिकल्स ये बता रहा है कि third party का जो रिलेशनशिप चल रहा है उसमें वो कुछ नए लोगों के साथ में ज्वाइन हो रही है, कुछ नए लोगों के साथ में रिश्ते बना रही है ये third party. कहीं ना कहीं मुझे ये भी लग रहा है कि कहीं रिश्ते खराब हो रहे हैं तो कहीं ना कहीं ऐसा भी दिख रहा है कि third party का सब कुछ खत्म हो जाएगा। हो सकता है आपके पार्टनर के साथ में इसके रिलेशनशिप जो है टॉक्सिक हो गए हैं, हो सकता है आपके पार्टनर के साथ में ये बैलेंस बनाने की पूरी कोशिश कर रही है, पर जब चीजें सही नहीं हो पा रही है, जब चीजें बैलेंस नहीं हो पा रही है, तो ये जो है third party, इसकी को लग रहा है कि सब कुछ खत्म हो रहा है, सब कुछ खराब हो रहा है, है ना। तो वो वाली चीज मुझे दिखाई दे रही है, सब कुछ खत्म हो रहा है, सब कुछ खराब हो रहा है, वो एनर्जी मुझे यहाँ पर दिखाई दे रही है, ठीक है। देखिए third party का सब कुछ जो है एंड हो रहा है, एंड डेथ के कार्ड के साथ साथ अगर हम देखें डेविल की एनर्जी तो सब कुछ खत्म हो रहा है। ये जो आदत थी ना, जो ये कहीं ना कहीं करती रहती थी, किसी को कंट्रोल करना, किसी को अपने वश में करना, अपनी अपनी चलाना, कुछ लोगों की आदत होती है अपनी चलाना, है कुछ भी नहीं पर वो अपनी चलाते हैं। तो ये third party जिस तरह से कंट्रोल करती थी, जिस तरह से अपनी चलाने की कोशिश करती थी, ये पूरी सत्ता को अपने हाथ में रखने की कोशिश करती थी, पूरी सत्ता को अपने हैंड में रखने की कोशिश इसने बहुत करी। अपने अकॉर्डिंग ये क्या कर रही थी, चीजों को ढालना चाहती थी। ये घर के जो मेंबर्स हैं, घर के जो लोग हैं, इसके अकॉर्डिंग चले, इसके हिसाब से चले, ओके। तो वो चीजें खत्म हो रही है, अब इसका दबदबा खत्म हो रहा है, अब इसकी सिचुएशन चेंज हो रही है। लोग जो इससे डरते थे ना third party से, वो खत्म हो रहा है, खत्म हो रही है ये hang the situation dear. Third party situation में हर तरह की चीजें करवा के देख चुकी है। जो भी third party है वो इस सिचुएशन में हर तरह का एक प्लान बना के देखा है, हर तरह की चीज करके देख ली है, हर तरह की सिचुएशन इसने करके देखी है, ठीक है। मुझे ऐसा लग रहा है कि ये third party जो है हर तरह की चीजें करवा चुकी है। कान भरना, जादू करना, है ना, होता है ना कि किसी को मैनिपुलेट करना, किसी को कान भरना, या फिर कुछ चीजें ऐसी है कि सब चीजों में जैसे कहते हैं ना किसी को मैनिपुलेट कर रही है, तो बहुत ज्यादा इस third party ने अपना ही एक दबदबा बना रखा था, अपनी चीजों को थोप देना किसी कर ऊपर, है ना, तो वो करना इसने बहुत जादू करवाया है, बहुत ज्यादा ब्लैक मैजिक का यूज करना, किसी तरह के नेगेटिव चीजों का यूज करना, किसी तरह का स्पेल वर्क करना, तो वो इसकी आदत मुझे यहाँ पर दिखाई दे रही है। बात करी जाए डियर इस third party की, तो मुझे ऐसा दिख रहा है कि थक चुकी है third party. ऐसा कभी तंत्र कराकर, कभी मंत्र कराकर, कभी जादू कर कर third party थक चुकी है, या फिर कुछ चीजों में फंस चुकी है। जैसे कहते हैं ना किसी का लाइफ जो है पूरी तरह से स्टक हो चुका है, फंस गया है वो इंसान, तो वो चीज मुझे यहाँ पर दिखाई दे रही है। आपके लिए अच्छा है डियर, यहाँ पर ये समझ लीजिए खुद के जाल में फंसी पड़ी है third party, खुद के जाल में उलझी पड़ी है ये third party. पार्टनर जो है यहाँ पर मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि रूडली चीजों को करते हैं। हो सकता है कि पहले जैसा अब third party के साथ में उनका कम्युनिकेशन नहीं है, पहले जैसी third party के साथ में उनकी कम्युनिकेशन नहीं है, क्योंकि किंग ऑफ सोर्ड्स है, बहुत रूड आपके पार्टनर का बोलचाल हो गया होगा, बहुत रूड बोलने लगे हैं। कभी तो कमिटमेंट है ना देना चाहते हैं, क्योंकि देखिए कभी तो इनके दिमाग में क्या चलेगा, third party को कमिटमेंट दे देता हूँ टेन ऑफ कप से, कभी तो सोचेंगे कि इसके लिए मैं बहुत सारी बातें करता हूँ, कुछ करूंगा, फिर इनका मूड स्विंग हो जाएगा, अचानक से इनकी मेंटेलिटी चेंज हो जाएगी, अचानक से रिश्ते को ब्रेक कर देना है, अचानक से रिश्ते को खत्म कर देना है, अब इस रिश्ते में कुछ नहीं बचा है, ऐसी एनर्जी यहाँ पर निकल के आ रही है। ओके डियर, देखिए फैमिली की तरफ अ, मुझे ऐसा दिख रहा है कि फैमिली के ना तरफ केयर करना है ना, होता है ना इंसान को कि केयर दिखाना, प्यार दिखाना, ये चीजों में third party हैंड फील कर रही है। कभी-कभी पार्टनर की एनर्जी third party को बिल्कुल भी समझ में नहीं आ रही है कि वाकई में ये इंसान प्यार करता है या फिर ढोंग कर रहा है, है ना। तो कभी-कभी समझ नहीं पाते हैं। कभी तो प्यार ये सिचुएशन में कहीं ना कहीं हालात आपके साथ हुए हैं। मुझे ऐसा लग रहा है कि जो सिचुएशन यहाँ पर आपके पार्टनर third party के साथ कर रहे हैं ना, कि इसको एक तरह से पैम्पर करना, एक तरह से इसके साथ में रूड बिहेव करना, एक तरह से इसको कहीं ना कहीं बहुत केयर करना, ये चीजें आपके साथ में घट चुकी है, हो चुकी है। आपको अनुभव पूरा पूरा हो चुका है कि ये इंसान कैसा है। आप अच्छे से जानते हो इस इंसान की असली वैल्यू। देखो third party की लाइफ में आपके पर्सन के अलावा भी कोई और है, ठीक है। हो सकता है कि third party जो है जिस भी रिलेशनशिप में जा रही है वहां पर मुझे कुछ और लोग भी दिख रहे हैं, क्योंकि third party आपके साथ तो है, आपके पार्टनर के साथ में, लेकिन पार्टनर के अलावा भी third party के रिलेशनशिप जो है बहुत ही स्ट्रांगली निकल के आ रहे हैं और ऐसा दिख रहा है कि third party के लाइफ में कई नए रिलेशनशिप नजर आ रहे हैं। आपके पर्सन के अलावा भी कोई और है और बहुत जल्द ये चीजें उभर कर आएगी, बहुत जल्द ये चीजें सामने आएगी, लोगों को पता चलेगा, लोगों को समझ आएगा और बहुत जल्द ये चीजें उभर कर आ रही है। इस third party को है ना ऐसा लग रहा है कि इन डिसीजन की एनर्जी में देख रही हूं मैं। हो सकता है कि ये डिसीजन लेना चाहती है पर नहीं ले पा रही है, इन डिसीजन वाली एनर्जी में रहती है third party, है ना। मल्टीपल रिलेशनशिप है third party के, third party का मुझे मल्टीपल रिलेशनशिप दिखाई दे रहा है। फाइनेंशियली भी कुछ चीजें उभर कर आ रही है। फाइनेंस को लेकर third party की बड़ी सोच मुझे दिखाई दे रही है, बहुत ज्यादा स्टक हो चुकी है, बहुत ज्यादा सोच रही है third party.
ये कार्ड ये भी बताता है कि ये जो third party है, आप समझ रहे हैं, ये जो third party है ये कहीं ना कहीं इतना नेगेटिव चीजें कर चुकी है, इतनी डार्क एनर्जी इसका यूज कर चुकी है, इसने इतनी ज्यादा आ, काली विद्याओं को ले लीजिए, किसी तरह की कोई डार्क एनर्जीज को ले लीजिए, जादू, ब्लैक मैजिक है ना, बहुत ही बुरी तरह से करा हुआ है। ऐसा दिखाई दे रहा है कि इतने बुरी तरह से ब्लैक मैजिक किया गया है कि यहाँ पर ये third party जो है डियर पूरी तरह से फाइनेंशियली भी कुछ चीजें उभर कर आएगी यहाँ पर, क्योंकि इसने जो किया है ना, हेर फेर करा है, जो भी करा है वो फाइनेंशियली निकल के आएगा। मेरे पास एक केस आया था, उसमें फैमिली मेंबर्स की तरफ से था, पर वो फैमिली मेंबर्स जो थे शायद उनके साथ में ऐसी कुछ घटना हुई थी कि यार डार्क एनर्जी से वो बहुत परेशान थे। मतलब डेली उनको ड्रीम्स आना, डेली उनको प्रॉब्लम थी, मैं नाम नहीं बताऊंगी, पर उनके लाइफ में बहुत सारी प्रॉब्लम चल रही थी नेगेटिव एनर्जीज की। और डियर इतना परेशान हो गई थी वो लेडी कि उसको बहुत डरावने सपने आने लगे थे, समझ नहीं आ रहा था क्या है क्या नहीं है। और घर के ही देखो, बाहर वाला तो कोई आके इतनी फुर्सत मिलेगी नहीं कि आपके बेड के नीचे कुछ रख जाए या कुछ ऐसा कर दे, तो घर के ही कुछ लोग शामिल थे। जब उन्हों कोई सफाई के दौरान जब उन्होंने मुझसे बात करी तो कहीं ना कहीं उनको ऐसा उन्होंने फील करने के बाद में जब रीडिंग ली, देखा, तो डियर जब उन्होंने अपने घर की सफाई करी तो उनको खुद को लगा कि किसी ने उनके बेड के तरफ कुछ धागे, कुछ चीजें, कुछ नक्श ऐसे बांध दिए थे जिसकी वजह से उनकी लाइफ में हो रही थी बहुत सारी प्रॉब्लम। और जब उन्होंने उस चीज को निकाल दिया, जैसे उन्हें पता चला, जो एनर्जी फील करी, उसके बाद में उन्होंने अपना ऑरा क्लींस करवाया, बहुत सारी चीजें करी और उसके बाद डियर उनकी लाइफ जो है ना बहुत चेंज हुई है। तो घर के ही कुछ लोग हमारे जीवन में कहीं ना कहीं कुछ चीजें ऐसी रख देते हैं, आसपास कुछ बेड में, कुछ पिलो में, कुछ ऐसी चीजें नक्श वक्श छुपा दिए जाते हैं, तो उससे हमारा माइंड जो है ना वो पूरी तरह से डिस्टर्ब हो जाता है। तो ये third party जो है ऐसा ही कुछ कर करके थक चुकी है। तो यहाँ पर थक इसलिए चुकी है क्योंकि आपका ऑरा बहुत स्ट्रांग है, आपके पार्टनर का जो ऑरा है ना वो कहीं ना कहीं अलग दिख रहा है, इसीलिए third party का इफेक्ट उनके ऊपर नहीं पड़ा, क्योंकि third party का दिन, third party की लाइफ खराब चल रही है अभी। third party की बैंड बजी पड़ी है क्योंकि डेथ का कार्ड निकला है डेविल के साथ में। तो third party की जो एनर्जी है ना वो पूरी बहुत ही डेविलिश एनर्जी मुझे इस third party की दिखाई दे रही है और इस third party की डेविलिश एनर्जी के कारण बहुत सारी प्रॉब्लम आने वाली, बहुत बहुत सारी, आप समझ सकते हैं कि बहुत सारी प्रॉब्लम यहाँ पर आने वाली है। फाइनेंशियली भी कुछ चीजें जो उभर कर आ रही हैं, अभी की एनर्जी ऐसी है कि ये अपने रिश्ते को फाइनेंस रिश्ते को है ना कहीं ना कहीं बैलेंस करना चाहेगी फाइनेंस को लेकर, ठीक है। Third party की लाइफ में और भी चीजें हैं, ये बैलेंस कर रही है उन चीजों को। जैसे कि हो सकता है कि इसके लाइफ में कुछ लोग हैं, है ना, मुझे कुछ एनर्जीज ऐसे आ रही है क्योंकि यहाँ पर जो किंग ऑफ सोर्ड्स है, ठीक है, और किंग ऑफ वॉन्ड्स है, तो इसके लाइफ में कुछ तो ऐसे रिलेशनशिप है जहां पर मल्टीपल रिलेशनशिप की एनर्जी आ रही है। दो तीन लोग के साथ में इस third party का बैलेंस चल रहा है, वो मुझे दिखाई दे रहा है। और डियर ये दिख रहा है कि third party की सिचुएशन आप अगर देखें तो third party की सिचुएशन खराब है, कभी खुश है तो कभी कंफ्यूज होती है third party कुछ बातों को लेकर, तो कभी कभी बहुत हैप्पी हो जाती है, थ्री ऑफ कप्स की एनर्जी में आ जाएगी, कभी तो उसके पास में टावर मोमेंट आ जाएगा। तो ये थोड़ा सा कुछ चीजों को लेकर चेंज हो रही है, डेविलिश भी है, तो बहुत सारा ट्रांसफॉर्मेशन यहाँ पर देखने को मिल रहा है। देखिए third party का औहदा जो है ना, वो मुझे ऐसा लग रहा है जो ये रूल करने की इसकी एनर्जी थी वो नष्ट होने वाली है, वो खत्म होने वाली है। जो ये अपना अधिकार दिखाती है, जो ये बैलेंस कर लेती है, मेंटेन करके रखा था, वो सारी चीजें मुझे यहाँ पर ऐसी दिख रही है। देखिए ये भी दिख रहा है कि वो चीजें खत्म हो रही है। Third party यहाँ सोच रही है, ओवर पजेसिव हो रही है, सोच भी रही है, ओवर पजेसिव हो रही है सक्सेस के लिए कहीं ना कहीं आ, मुझे यहाँ पर दिख रहा है कुछ भी करेगी पर ये अपनी सक्सेस को पाके रहेगी। अगर पार्टनर third party में से निकल रहे हैं, अगर पार्टनर third party को छोड़ रहे हैं, तो डियर third party पैसों का बड़ा खेल खेल रही है, बड़ा खेल खेलने की कोशिश कर रही है, सब कुछ बैलेंस करने की कोशिश कर रही है, अपना दिमाग तो लगा ही रही है ये third party, क्योंकि इसको लग रहा है कि चीजें जो है हाथ से निकल ना जाए, ठीक है। देख जब क्या हो रहा है कि पार्टनर की एनर्जी देख है ना, ये पास से फेंकने की कोशिश करे, किसी तरह से ऐसा कुछ करे कि सब कुछ सही हो जाए। देखिए अगर ये रोमांटिक पार्टी जो है, third party अगर रोमांटिक है तो पार्टनर को अट्रैक्ट करने की कोशिश करेगी, पार्टनर को अपनी तरफ रिझाने की कोशिश करेगी। तो सोची समझी साजिश यहाँ पर दिख रही है, जीतना चाहती है, फाइनेंशियली ग्रोथ चाहती है, अपनी लाइफ में बैलेंस चाहती है। ये third party गलतियों पर गलतियां कर रही है ये third party. और third party को अगर आपके पार्टनर ने संतुष्ट नहीं किया या उसको आपके पार्टनर के साथ में अच्छा नहीं लगता है, आपके पार्टनर के साथ में संतुष्ट नहीं होती है ये third party, तो डियर ये third party कहीं और आगे भी बढ़ सकती है, क्योंकि मल्टीपल रिलेशनशिप है, इसने बनाए इसीलिए कि जब ये सेटिस्फाई नहीं होगी तो आगे बढ़ जाए, है ना।
देखिए ये जो third party है गलतियों पे गलतियां करती चली जाएगी। अगर आपके पार्टनर third party को आ, कहीं ना कहीं छोड़ रहे हैं, है ना, तो उसको ऐसा लग रहा है कि वो डूब रही है। मुझे ऐसा लग रहा है कि साथ नहीं दे रहे हैं आपके पार्टनर, तो साथ छोड़ रहे हैं ना, तो ये third party परेशान हो रही है। नीचा दिखाने की कोशिश कर सकती है। अगर आपके पार्टनर ने इस third party को डुबाने की कोशिश करी, साथ छोड़ने की कोशिश करी, तो आपके पार्टनर के नाम पर लगा सकती है ये धब्बा। कुछ भी करेगी डियर, पर ये पार्टनर को प्रेशर डाल सकती है। कुछ भी करेगी, कुछ भी, है ना, पर पार्टनर को प्रेशर डाल सकती है। फैमिली के आ, सहारे ये है ना जो है, मैं मुझे ऐसा लग रहा है कि फैमिली भी कोई हो सकती है third party. मुझे ऐसा लग रहा है कि फैमिली के सहारे मैरिज का प्रेशर डाल रही है third party. हो सकता है कि मैरिज करने पर मजबूर किया जा रहा है, वो चीज मुझे यहाँ पर दिखाई दे रही है। और पार्टनर third party के बारे में क्या सोच रहा है, अगर हम बात करें यहाँ पर पार्टनर third party को लेकर, तो डियर देखिए यहाँ पर मुझे दिख रहा है कि ये पार्टनर, आपके पार्टनर जो है यहाँ पर कंफ्यूजन में दिखाई दे रहे हैं, कुछ चीजों को लेके बहुत बहुत ज्यादा कंफ्यूज दिखाई दे रहे हैं। third party को लेकर पार्टनर को कुछ चीजें समझ नहीं आ रही है। third party को लेकर पार्टनर थोड़ा सा डाउट में है कि third party के पास, ओके, third party के पास कोई और है, ऑप्शन हो सकते हैं। देखिए सक्सेस के लिए ये कुछ भी कर सकती है third party. पार्टनर डिसीजन नहीं कर पा रहे हैं पार्टनर यहाँ पर कि इन्हें third party के है ना तरफ बढ़ना चाहिए, बढ़ना चाहिए। और मुझे ये दिख रहा है कि पार्टनर ना third party के साथ कर्मा फेस कर रहे हैं, कुछ तो ऐसा कर्मा चल रहा है third party और पार्टनर का। और साथ साथ ये भी लग रहा है कि आपके पार्टनर को मूव ऑन करना है, क्योंकि बॉटम की एनर्जी बता रही है आपके पार्टनर निकलना चाहते हैं, मूव ऑन करना चाहते हैं। स्थितियों को देखकर बहुत सारी चीज third party की आ रही है, बहुत सारी चीजें, ठीक है, सारी चीज third party की आ रही है, डाउट आ रहा है। मुझे ये लग रहा है कि ये पार्टनर चीजों को कर पाएंगे, ठीक है, चीजों को कर पाएंगे और रिश्ते को प्रॉपरली, है ना, प्रॉपरली कट करेंगे। अब कट करेंगे, इस third party से दूर जाने की इन्होंने ठान ली है। इनका मन हो गया है कि इन्हें अब third party के साथ में नहीं रहना। बहुत हेडेक ले रहे हैं डियर, क्लियर दिख रहा है। third party इशू फैमिली भी हो सकता है, third party issue family members भी हो सकता है। third party के कारण प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है।
देखिए सडन कुछ तो चेंज आएगा, सडन चीजें खराब होगी, सडन चीजें बदलेंगी, बहुत सारी चीजें मुझे यहाँ पर दिख रही है। लड़ाई के चांसेस भी हैं डियर। अभी थोड़ा टाइम ले रहे हैं आपके पार्टनर और आपको लेकर सोच रहे हैं। ये जानते हैं कि आप इन्हें ना आ, कहीं ना कहीं ऐसा भी है कि एक्सेप्ट कर लोगे। तो बताओ बंदे को ये पता है कि आपको आप इनको एक्सेप्ट कर लोगे, आप इन्हें अपना लोगे, है ना, वो वाली एनर्जी दिखाई दे रही है। पार्टनर का एक्शन अभी मुझे ऐसा दिख रहा है कि बहुत ज्यादा पॉजिटिव रहेंगे, खुल के बात करेंगे डियर, सच बताएँगे डियर। आने वाले टाइम में ये सुकून चाहेंगे, आप से कनेक्ट भी होना है इन्हें। और मुझे ऐसा लग रहा है कि गाइडेंस इनको मिल रही है और वो कंट्रोलिंग एनर्जी से बाहर आएँगे, जो भी कंट्रोलिंग एनर्जी है उससे बाहर निकलेंगे आपके पार्टनर। आपको लाइफ में बहुत चेंजेस लाने होंगे और जो चेंजेस आ रहे हैं उनको एक्सेप्ट करना होगा। देखिए ईश्वर आपको कह रहे हैं कि खुल के लोगों के सामने आओ, खुल के दान दक्षिणा करो। देखिए लोगों की सेवा करना है आपको। गाइडेंस के तौर पे मैं यही कहूँगी, लोगों की सेवा करें और डियर हेल्प करें, अच्छा कर्म करें, दान करें। आप प्रोटेक्टेड हैं डियर, मुझे ऐसा लग रहा है आप प्रोटेक्टेड हैं। बहुत करते करते एनर्जीज बिल्कुल लो हो गई। आपने देखा कि मैं जब बोल रही थी तब से अभी तक मुझे एनर्जीज बहुत लो लग रही है, क्योंकि ऐसा लग रहा है कि चीजें जो है ना वो बहुत ही अलग जा रही है, बहुत ही अलग। तो ये समझ लीजिए कि इस third party के कारण आप जो है, हमारा टॉपिक यही है कि पार्टनर third party के बारे में क्या सोचते हैं, ठीक है, पार्टनर किसे चुनेंगे। अगर वीडियो मुझे यहाँ पर दिखा है कि पार्टनर जो है आपको चुनेंगे, क्योंकि third party से तो उनको ट्रस्ट इशू आ गए हैं, third party से उनको कहीं ना कहीं चीजें खराब हो गई है। अब आपके पार्टनर सिर्फ और सिर्फ आप ही की तरफ बढ़ना चाहते हैं, आप ही की तरफ आना चाहते हैं। ओके, तो डियर वीडियो अगर अच्छा लगा है तो लाइक एंड शेयर कीजिएगा, और जो लोग फर्स्ट टाइम चैनल पर आ रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। सपोर्ट करने के लिए बहुत बहुत थैंक यू।